यदि हम ब्यूटेनॉन की बात कर रहे हैं तो ब्यूटेनॉन में लास्ट में ओन आ रहा है, मतलब ये कीटोनिक फैमिली का है। तो सबसे पहला काम जो बच्चा ब्यूटेनॉन एग्जाम में बनाएगा वो सबसे पहले C लिख करके आएगा, C double bond O और ये ग्रुप छोड़ देगा। अब ब्यूटेनॉन में एक कार्बन तो ये हो गया और ब्यूट मतलब चार कार्बन, तो एक तो ये हो गया, तो जरूरत कितने की है, तीन की है। अब आपके पास दो रास्ते हैं, या तो यहां दो सी लगा के यहां एक सी लगा दे, या यहां एक सी लगा करके दो सी इधर लगा दे, बात एक ही है। तो चलिए एक सी यहां पर लगाइए, तो सी हमेशा किस ग्रुप के साथ जुड़ता है, सी एच थ्री, और यहां पर जुड़ेगा सी और यहां पर सी, तो ये हो जाएगा सी एच थ्री और ये हो जाएगा सी एच टू। तो ये आपका बन गया ब्यूटेनोन। कोई प्रॉब्लम इसमें? ठीक है ना जी, आगे बढ़े। चलिए कल की चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। कल हमने पढ़ लिए थे रिएक्शंस। याद करिए कल मैंने कहा था आपसे कि आप लोग अल्कोहल की रिएक्शन, कल की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट थी, हमने कहा था घर में पढ़ लीजिएगा। बहुत सिंपल एग्जांपल है, आप कितने जिम्मेदार हो इस चीज को क्लैरिफाई करने के लिए। अगर आपने कल का घर में नहीं पढ़ा है, आप अभी कॉपी लेकर के आप लिख के कोशिश कर लो, आपको नहीं बनेगा, कल की रिएक्शंस बनेंगी नहीं अगर आपने नहीं पढ़ा है। आप बहुत ही गैर जिम्मेदार हैं, ठीक ना, यदि आपने कल नहीं पढ़ी कराई घर में, तो डेली का डेली पढ़ना चाहिए। चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं। कल मैंने बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें पढ़ाई थी। नंबर वन, कार्बोक्सिलिक एसिड की रिएक्शंस पूरी पढ़ा दी। कल मैंने आपको एल्केन की पूरी रिएक्शन पढ़ा दी। कल मैंने आपको एल्कीन की पूरी रिएक्शन पढ़ा दी और अल्कोहल करा दिया, कार्बोक्सिलिक एसिड पूरे हो गए कल। तो काफी सारा कल मैंने कुछ कराया था, अच्छे अच्छे क्वेश्चन किए थे। कल ये क्वेश्चन हो गया, ये हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ओके यस, ये भी हो गया कार्बोनेट एसिड, ठीक है ना। अब चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। यस, ये देखिए C B S E board paper दो हज़ार सत्रह solution term two जो हुआ था तो दो हज़ार सत्रह का, वो मैं बता रहा हूं। Yes, write the molecular formula of second and third member of the homologous series where the first member is ethyne. Okay, question क्या है, अगर फर्स्ट मेंबर इथाइन है तो बताइए इस होमोलोगस सीरीज का सेकंड मेंबर और थर्ड मेंबर क्या होगा। वन मार्क्स का क्वेश्चन। सबसे पहले मुझे इथाइन का फॉर्मूला कौन बताएगा, बस जितना पूछो उतना, और इधर उधर का जवाब नहीं। इथाइन का एक one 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 by one बेटा, first row, second row, third row. Yes, C N H two N minus two, ये इथाइन का फॉर्मूला है या एल्काइन फैमिली का फॉर्मूला है?
C N H two N minus two. Sir alkyne.
Alkyne family का फॉर्मूला है। चलिए, तो आपने हमें बताया फॉर्मूला एल्काइन फैमिली का C N H two N minus two. अब क्या आप मुझे इथाइन का फॉर्मूला बता सकते हैं? नो। सेकेंड रो में yes, very good, C two H two, because ethyne के लिए number of carbon two, class number one में पढ़ाया था, ईथ कितने कार्बन, दो कार्बन, तो n equal to two put करिए, n equal to to में आएगा C two into H two into two minus two, C two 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 जा four minus two, C two मतलब ये इथाइन है।
C two H two.
तो राइट the molecular formula. तो पहला मेंबर हो गया C two H two, yes और नो। अब आपको बताना है इसका दूसरा और तीसरा मेंबर। दूसरे मेंबर जाने के लिए n equal to to की जगह n equal to, एक रास्ता है n equal to three रख दो, दूसरा रास्ता डायरेक्टली सी एच टू जोड़ दो, क्योंकि होमोलोगस सीरीज में दो लगातार मेंबर में कितने का फर्क होता है?
Three. Two.
C H two का, एक कार्बन का और दो हाइड्रोजन का।
Hydrogen.
तो डायरेक्टली जोड़ो यहां पर C three H कितना, ये हो गया जी।
C H H four.
तो ये दूसरा मेंबर हो गया, इसका नाम होता है प्रोपाइन। क्या नाम होता है?
Propyne.
Propyne. तो इसका नाम हुआ प्रोपाइन, ये वाला मेंबर हो गया।
C four C four six.
आगे चलते हैं, देखिए सी four H कितना, Six, ये अगला मेंबर बन गया है। अगर आपको जनरल फॉर्मूले से अच्छा लग रहा तो आप जनरल फॉर्मूले से यहां पर n की जगह पे फोर रख दो, तो n की जगह पे फोर, फोर टू जा एट, एट माइनस टू कितना, सिक्स। तो ये मेंबर बन गया आपका Butyne.
Butyne.
क्या बन गया जी ये?
Butyne.
बहुत सिंपल है। देखिए आंसर इन्होंने तो स्ट्रक्चर दे दिया है, बट कोई जरूरत नहीं यहां पर स्ट्रक्चर देने की, क्योंकि इन्होंने केवल मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बोला है। अगर आपको स्ट्रक्चर बनता है, आपके पास एक्स्ट्रा टाइम है तो लिख करके आइए, अदरवाइज कोई जरूरत नहीं है। यहां पर स्ट्रक्चर लिखने के कोई मार्क्स आपको नहीं मिलने वाले हैं, यहां पर केवल आपको मॉलिक्यूलर फॉर्मूला लिखने के मार्क्स मिलने वाले हैं। तो ये लिख करके आएंगे तो आपको मार्क्स मिलेगा। ओके, तो ये देखिए ये फॉर्मूला है, ये इनका स्ट्रक्चर है। ओके, यहां पर एक क्वेश्चन मैं और साथ में ऐड करता हूं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है what is homologous series. चलिए तो होमोलोगस सीरीज इसको भी देख के बनाते थे क्योंकि क्वेश्चन में होमोलोगस सीरीज था। अगर टू मार्क्स का क्वेश्चन आता है what is homologous series, तो सिस्टमेटिक वे में अर्जुन बोलना चाहे। अर्जुन बोलिए, the compounds having, नहीं देखिए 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 पहले ही the series of compound, number one series से स्टार्ट करिए, the series of compound having same क्या, having same functional group, number one bar, having same functional group, पहला काम हैविंग सेम फंक्शनल ग्रुप।
Sir, the compounds having same same chemical property. Sir, उसके बाद
बेटा इसकी फैमिली कौन सी? एल्काइन। फैमिली का नाम बोलो, इसकी फैमिली, इसकी कौन सी, इसकी कौन सी, तीनों का सेम फंक्शनल ग्रुप है।
Alkyne. Alkyne.
तो the the series of compound having same functional group, okay, but they are differ
But
Different.
with each of the
two unit.
C H two.
C H two unit, each are differ with
C H two unit.
C H two unit.
C H two unit. समझ में आ गया?
Yes, sir.
कहाँ से
यस। अब आप अब आप अब आप जो जा रहे हैं ना, आप बोल रहे हैं हैविंग सेम Chemical properties, आप जा रहे हैं केवल उसके एक एक्सपेक्ट पर कि इसकी Chemical properties सेम होती है।
नहीं सर, मैं बाद में बोलता है।
हाँ वो लास्ट में बोलिए। ओके, ये इसकी प्रॉपर्टी है, ये क्या है इसकी Property, but आप स्टार्ट में लिख देंगे कि आप स्टार्ट में ही लिख देंगे कि इनकी Chemical property सेम होती है, वो होमोलोगस होते हैं।
Property.
नो, कोई जरूरत नहीं है, ऐसा नहीं है कि होमोलोगस होंगे।
है ना, ये सेम फंक्शनल ग्रुप होना चाहिए। अब देखो, अब जैसे एग्जांपल के लिए एल्केन को भी जलाओगे वो भी बहुत बढ़िया जलता है, एल्कीन को जलाओगे वो भी जलता है, because दोनों हाइड्रोकार्बन है। अब Chemical प्रॉपर्टी क्या है, वो भी जल रहा है और ये भी जल रहा है, बट क्या दोनों होमोलोगस सीरीज में आते हैं? नहीं, एल्केन की फैमिली अलग है, एल्कीन की फैमिली अलग है। तो ये जो Chemical प्रॉपर्टीज है ये लास्ट में गुलदस्ता आपको लगा करके आना है कि Chemical प्रॉपर्टीज दोनों की सेम हुआ करती है, स्टार्ट में नहीं लगाना। चलिए जी, तो ये क्वेश्चन हो चुका है और क्या मैंने यहां पर होमोलोगस सीरीज के बारे में बता दिया, बहुत इंपॉर्टेंट है। दो फॉर्मूले, दो जो डेफिनेशंस है, एक होमोलोगस सीरीज, दूसरा फंक्शनल ग्रुप क्या होते हैं, और तीसरा कैटेनेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Okay,
Self linking property.
Property of carbon.
Self linking है। देखिए नेक्स्ट अगला है distinguish between esterification and saponification. आज हम आपको पढ़ाने वाले हैं नई टाइप की reaction, that is called saponification. Esterification हम आपको पढ़ा चुके हैं।
Yes sir.
Yes sir.
Esterification means producing of ester, मतलब एस्टर का बनाना। एस्टर कैसे बनता है, that is called esterification. कि एस्टर बनाया कैसे जाता है, देखिए तो एस्टर बनाने के लिए क्या करते हैं आप, एसिड के साथ, कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ क्या मिलाते हैं, अल्कोहल। चलिए अच्छे से आते हैं, अल्कोहल मिलाते हैं तो वो बनता है अपने पास एस्ट्रिफिकेशन। आज हम आपको पढ़ा रहे हैं कि सैपोनिफिकेशन क्या होती है। सुनिए जी प्लीज, सैपोनिफिकेशन का मतलब होता है साबुन का बनाना। क्या बनाना जी?
Soap.
Yes, soap का बनाना। The process of making soap is called saponification. साबुन बनाने की प्रोसेस को सैपोनिफिकेशन बोला जाता है। आज हम देखेंगे कि इंडस्ट्रीज में साबुन कैसे बनाया जाता है, ठीक है ना जी। पूरा क्वेश्चन एक बार पढ़ देता हूं। Distinguish between esterification and saponification reaction with the help of chemical equation for each. तो दोनों की केमिकल इक्वेशन आपको देनी है। State use of each esters and saponification process, दोनों के यूज बताइए कि दोनों के यूज क्या है। इंडस्ट्रियल मेथड दोनों में क्या, कहां इंडस्ट्रीज में इनका यूज हुआ करता है। चलिए तो एक कॉलम बनाइए एस्ट्रिफिकेशन और एक कॉलम बनाइए सैपोनिफिकेशन। मैं इसी क्वेश्चन के थ्रू आपको सैपोनिफिकेशन और एस्ट्रिफिकेशन सिखा देता हूं। तो एक लिखिए question, distinguish between esterification and saponification. Distinguish between esterification and saponification. Distinguish between esterification and saponification, बस इतना काफी है, बाकी का पार्ट अंडरस्टूड है, सब कुछ समझ में आ जाएगा, कोई नहीं उसकी जरूरत नहीं है। देखिए जी कर रहे हैं इसको क्वेश्चन। सबसे पहला पार्ट एस्ट्रिफिकेशन मैं आपको पढ़ा चुका हूं। Esterification, the process of making ester is called esterification. Simple कि एस्टर बनाने की प्रोसेस को एस्ट्रिफिकेशन कहते हैं। यहां हो जाएगी हेडिंग नंबर वन डेफिनेशन। पहला पॉइंट रहेगा, तीन मार्क्स का क्वेश्चन है, मतलब आपको तीन पॉइंट लिखने पड़ेंगे। पॉइंट नंबर वन, इधर लिखोगे जीरो पॉइंट फाइव, उधर लिखोगे जीरो पॉइंट फाइव, मिलके देगा एक मार्क्स। फिर इधर zero point five zero point five एक मार्क्स, फिर zero point five zero point five एक मार्क्स मिल जाएंगे, तीन मार्क्स। ओके, तो सबसे पहले देखिए carboxylic acid, yes the carboxylic acid react with the alcohol in the presence of little concentrate concentrate sulphuric acid to form Ester. This process is called esterification. समझ में आ गया जी?
सर डाइल्यूट भी हो सकता है ना?
नहीं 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 नहीं, कंसंट्रेट सल्फ्यूरिक एसिड आपको यूज करना है। यहाँ पे कंसंट्रेट है, कंसंट्रेट सल्फ्यूरिक एसिड, डाइल्यूट नहीं लेना है। डाइल्यूट जो होगा वो पानी को सुखा नहीं पाएगा, है ना। कंसंट्रेट सल्फ्यूरिक एसिड लिखिए एस्ट्रिफिकेशन में। <clears throat> Okay, आप यहां पर चाहें तो इसको ऐसा लिख, this process is called esterification. Okay,
Sir वो जरूरी है कि कार्बोक्सिलिक एसिड होना चाहिए?
हाँ जी बिल्कुल जरूरी है। एस्टर बनाने के लिए किस प्रकार का एसिड यूज किया था हमने? Carboxylic acid. कल मैंने साफ मना किया था मिनरल एसिड से कभी एस्टर नहीं बनता। ओके, तो carboxylic acid reacts with alcohol in the presence of little concentrate sulphuric acid to form ester. Okay, carboxylic acid react करते हैं अल्कोहल के साथ in the presence of little concentrate sulphuric acid. थोड़ा सा सल्फ्यूरिक एसिड प्रेजेंट रहता है। क्यों रहता है? मैंने बताया था रिएक्शन में थोड़ा सा पानी बनता है, अगर उस पानी को ना सुखाया जाए तो रिएक्शन बैकवर्ड हो जाती है फिर से। ओके, तो इसको कहते हैं हम ester. This process is called esterification. हो गया।
Yes sir.
चलिए अब देखिएगा ये क्या होता है अपने पास। दूसरा है अपने पास सोप, सैपोनिफिकेशन रिएक्शन। अब पहले मैं सैपोनिफिकेशन समझा दूं, फिर आप ये वाला पार्ट नोट करिएगा। सैपोनिफिकेशन होती क्या है? सैपोनिफिकेशन सोप बनते किससे हैं? एस्टर से। किससे बनते हैं?
Yes sir.
Ester से। अब आप ये कैसे याद रखोगे सोप एस्टर से बनते हैं? यार जितने भी साबुन से नहाते हो सब में खुशबू रहती कि नहीं रहती?
Sir.
और खुशबू किसमें रहती बताओ? एसिड में कि एसिड में कि एस्टर में? एस्टर में। तो एक चीज आपको याद करने का पॉइंट मिल गया, अच्छा एस्टर खुशबूदार होते हैं, इसलिए जिस फ्लेवर का एस्टर होगा उस फ्लेवर का अपना एसिड बन, उस फ्लेवर का अपना साबुन बन जाएगा। तो आपको लेना है एस्टर, एक आप एस्टर ले लो और उसको ट्रीटमेंट करना है आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ। किसके साथ?
Sodium hydroxide.
Sodium hydroxide के साथ आपको ट्रीटमेंट करना है। मैं यहां पर लिख करके बता रहा हूं कैसे ट्रीटमेंट करेंगे। देखिए आपके पास एक एस्टर है, आपने ये एस्टर ले लिया C S three C double O C two H five. I hope आपको बोला नहीं होगा, ये एस्टर होता है जिसमें सी डबल बॉन्ड ओ और यहां पर एल्काइल ग्रुप होता है। ओके, तो मैं लिख देता हूं यहां पे C H three C O O C two H five. ये आपने एक एस्टर ले लिया, कोई भी ले सकते हो आप, यहाँ पे सी एस थ्री भी ले सकते हो, है ना, आप यहाँ पे प्रोपिल भी ले सकते हो, यहाँ पे आप ब्यूटिल भी ले सकते हो, बट पर्टिकुलर मैंने ये रिएक्शन आपको समझाने के लिए मैंने ये ले लिया। इसका नाम यदि मैं आपको याद दिला दूं, कौन बोलेगा इसका नाम? बोलो भाई।
Ethyl methanoate.
Wrong.
ये वाला पार्ट इथाइल तो आपने सही बोला, कितने कार्बन, एक और एक, क्या बोलेंगे?
दो।
इथेनोएट।
Eight.
Ethyl ethanoate इसका नाम है। ये वाला पार्ट पहले बोलिए, ये वाला पार्ट बाद में बोलेंगे, इथाइल इथेनोएट। अब मैंने क्या कहा कि इसकी रिएक्शन आपको कराना है N A O H के साथ, ठीक है जी, N A O H के साथ आपको रिएक्शन कराना है।
O
तो चाहे आप तो इसको पलट लें, वो आपके फायदे में रहेगा। आप N A O H को Na यहां लिख दीजिए और यहां पर लिख दीजिए O H, समझ में आ गया जी। और ये वाला पार्ट जो है C two H five O H, इसको अलग कर दीजिए।
H two
ये वाले पार्ट को आपने अलग कर दिया, ठीक है ना। यहां पर जो वैलेंसी थी, बॉन्ड था, वो अपना O H वाला बॉन्ड बना करके अलग कर दिया, तो प्लस बन गया C two H five O H, समझ में आ गया, C two H five O H, और ये बना C H three C O O, और साथ में क्या जुड़ गया, Na,
O H.
N A.
ये जुड़ गया C H three C O O N A। देखो जी ये है क्या, ये है क्या, सोडियम एसिटेट इसका सिंपल नेम है। अच्छा बोला आप लोगों ने, इसका सिंपल नेम है सोडियम एसिटेट, और I U P A C name कल मैंने बताया था सोडियम इथेनोएट। क्या बताया था?
Sodium ethanoate.
अब इसकी थोड़ी अंदर की डिस्कवरी कर लो, ये है क्या, ये है क्या, इसको क्या बोलते हैं। है तो ये सोप, ये बात सही है कि आपके पास साबुन बनके तैयार हो चुका है, यही है सोप, इसलिए इस प्रोसेस का नाम है saponification. The process of making soap is called saponification. But इसकी थोड़ी सी और नाम आपको पता होने चाहिए, ये है क्या। अब थोड़ा सा विचार करो एसिड पर। एसिड का फॉर्मूला होता है, यहां मैं लिख रहा हूं जगह कम है, C H three C O O H, बोलो हाँ, C H three C O O H, ये बन गया है C H three C O O N A, मतलब यहां से C H three C O O N A बनने में आपके पास केवल आपने एक चेंज किया है, हाइड्रोजन को हटाया है और किसको ऐड किया है, Sodium को ऐड किया है।
N A.
समझ में आ गया? ये क्या था, एसिड। क्या था ये? एसिड। कैसा एसिड? Carboxylic acid. कौन सा एसिड?
Carboxylic.
Hydrogen को हटा दिया, सोडियम जोड़ दिया, तो इसको बोलते हैं sodium salt of carboxylic acid. क्या बोलते हैं?
Sodium salt of
Carboxylic acid. Yes, तो what are ester? Esters are the sodium salt of carboxylic acid. Ester क्या होते हैं? Sodium salt of carboxylic acid. अब बुक में पढ़ेंगे आपको हर जगह एस्टर का नाम यही देखने को मिलेगा, sodium salt of carboxylic acid, because इसमें हाइड्रोजन को हटा करके यहां पर कौन जुड़ जाता है? सोडियम। समझ में आ गया जी? तो this is called sodium salt of carboxylic acid, ठीक है ना। एक और नाम यूज किया जाता है sodium salt of fatty acid. क्या नाम यूज किया जाता है? Salt of fatty acid, sodium salt of fatty acid. क्यों कहा जाता है इस नाम को, मैं आपको और बता देता हूं। यहां देखिए, यस एनी डाउट? यस, अच्छा अच्छा अच्छा, ओके।
Continue, yes okay. देखिए ये sodium salt of fatty acid, ये कहलाता है अपने पास sodium salt of fatty acid, okay, C H three C O O N A। इसका एक और नाम इस्तेमाल होता है जिसको बोलते हैं sodium salt of fatty acid. अब ये फैटी एसिड क्यों बोला गया? यहां पर जो आप यूज कर रहे हो C H three C double O, उसके जगह आप और बड़ी कार्बन चेन का इस्तेमाल कर सकते हो। कैसे आएगी वो कार्बन चेन? ये वाला पार्ट बड़ा ले लो, और आपके पास राइट है ना इस पार्ट को बड़ा लेने के, मेरी मर्जी मैं कौन सा एस्टर लेके करूं। तो अगर आप यहां पर बड़ा एस्टर लेंगे तो यहां पर बड़ी कार्बन चेन आएगी कि नहीं आएगी?
Sir.
समझ में आ गया ना? यहां पर बड़ी, अभी कितने कार्बन दिख रहे हैं? दो। आप चाहो तो यहां पर सी टू कर लो तो हो जाएंगे तीन, यहां सी थ्री कर लो तो हो जाएंगे four, जो भी लेना हो आप ले सकते हो।
Sir C seven C seven ले सकते हैं।
तो मतलब सोप क्या बनते हैं? Soap are the sodium salt of fatty acid या long chain carboxylic acid. Clear हुआ कि नहीं हुआ? अब इन सारी चीजों को मैं लिखने जा रहा हूं और एक बार फिर से बोलूंगा, जितना भी सुना दिया एक बार सिस्टमेटिकली इन चीजों को फिर से मैं बोल रहा हूं, सुनो। तो हम एस्टर का तो लिख चुके थे, अब हम पार्ट ये वाला पढ़ने पड़े हैं। क्या है देखिए, on treating an ester with a base such as sodium hydroxide, जी हां ये ट्रीट किया था। On treating an ester, sweet smelling compound ester को किसके साथ ट्रीट किया? बेस के साथ, एक बेस के साथ ट्रीट किया। It is converted back into alcohol and sodium salt of carboxylic.
Acid.
This part, this sodium salt of carboxylic acid, alcohol तो जानते हो, ये तो अल्कोहल होता है। ये जो sodium salt of carboxylic acid होता है, this part is called what?
Soap.
Soap. ये क्या कहलाएगा?
So
Soap. Yes, sodium salt of carboxylic acid उसका नाम है, है ना, that is called soap.
Salt of acid.
Clear हुआ कि नहीं हुआ? हाँ जी,
Sir soap is the commercial name for this ना?
यस, सोप इसका कमर्शियल नेम है। ओके, आ गया दोनों की रिएक्शन।
कॉमन नेम, कॉमन नेम ये दोनों है ना, sodium carboxylic acid and that sodium.
हाँ जी, देखिए इसके पर्टिकुलर यदि नाम बोलेंगे आप, इसका आईयूपीएसी नाम तो sodium one carbon two carbon sodium ethanoate. और जो हम ये ये जो sodium salt of carboxylic acid बोलते हैं, ये ऐसा नाम है जो बताता है कि इसका ओरिजिन क्या है। ऐसा कोई नहीं बोल सकता हूं कि इसका कॉमन नेम है, ये ओरिजिन क्या है, एक फैमिली को बताता है। जैसे मैंने कहा sodium salt of carboxylic acid, तो क्या वो इसी के लिए होगा? नहीं, आप यहां पर बड़ा कार्बन कर दोगे तो उसके लिए भी तो होगा। तो मैं उसकी फैमिली की बात कर रहा हूं, ये बहुत डीप चले गए, हम बाहर आते हैं। ओके, तो C S three C double O N A ये हो गया। फिर से एक बार रीड करूंगा। On treating an ester with a base such as sodium hydroxide N A O H, it is converted back into the alcohol and sodium salt of carboxylic acid. This sodium salt of carboxylic acid is called soap. That's why this process is called saponification. Clear हुआ जी? नेक्स्ट सेकंड पार्ट, इसकी रिएक्शन तो आप लोग जानते ही हो, दो दिन से पढ़ रहे हैं हम लोग। एग्जाम्पल एस्ट्रिफिकेशन का ले लो भैया, क्या ले लिया? एथिल अल्कोहल। किसके साथ लड़ाई करवा दी इसकी?
बोलो क्या बोलते हैं? Ethanoic acid. किसके साथ? या एसिटिक एसिड। किसकी प्रेजेंस में? Concentrate H two S O four.
H
खूब बता रखा है, यहां का OH और यहां का H हट जाएगा और पलट करके ये C H three C double O और ये आ जाएगा C to H five.
H.
बनेगा कि नहीं बनेगा? तो C H three C double O C two H five plus पानी निकल जाएगा। This is called esterification. Now again saponification. As an example हमने ले लिया एस्टर। कौन सा एस्टर ले लिया? एथिल इथेनोएट। आपका मानो मेथिल इथेनोएट ले लो, एथिल इथेनोएट ले लिया, रिएक्शन करा दी N O H के साथ, हाइड्रो यहां से O H के साथ अल्कोहल बना दो और एक जो Na बन गया इसके साथ जोड़ दो, ये बन गया आपका सोप। क्या बन गया? सोप। समझ में आ गया जी। अब पढ़ते हैं इनके uses. Use of esters. Esters are used in synthetic flavours. जी हाँ, मैंने बताया था आपको एस्टर से क्या बनाई जाती है? कैंडीज बनाई जाती है ना, है ना, परफ्यूम बनाए जाते हैं, है ना। तो esters are used in synthetic flavours, perfume, cosmetics, cosmetics वगैरह, liquors, paints, okay, paints and varnishes. Varnish जो हुआ करती है ना, है ना, पोतने के लिए वार्निश जो होती है, प्लास्टिक पेंट, वो बनाई जाती है। Use of saponification reaction, it is very simple, it is used in the preparation of the soap in commercial basis. फटाफट नोट करिए इसको, कहीं पर डाउट है? Yes, any doubt?
Sir पांच बार, सर पांच बार आ जाओ।
Yes, no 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 never, ठीक है, नोट करिए। Yes, write the structure formula of ethanol. Structure formula ethanol का बनाइए, सो सिंपल, सबसे बन जाएगा इथेनॉल का स्ट्रक्चर फार्मूला। इथेनॉल का formula C two H five O H, ठीक है ना, C two H five O H.
Yes sir. H five O H.
अब इसका, हाँ जी ठीक है, इसको आप और ज्यादा चाहें तो और ज्यादा लिख सकते हैं, C H three C H two और ये क्या O H.
Sir dehydration, sir dehydration हो रहा है। O H.
चलिए ये लिख दिया पहला, तो आपको एक मार्क्स मिल गया तीन मार्क्स में से। Write the structural formula of ethanol. Second question आगे बढ़ रहे हैं, दूसरा एक मार्क्स लाएगा। What happens when it is heated with the concentrate H two S O four at four forty-three Kelvin?
Water is evolved.
Yes, yes,
Sir, water is exerted and C two H four is of uh, alcohol hydra uh, dehydration of
dehydration reaction. और क्या बनेगा?
C O two release.
नहीं, बिल्कुल गलत, C O two release नहीं होगी।
C two H four, C two H four.
C two H four क्या बनेगा?
Ethene, ethene, ethene.
ethene. क्या बनेगा? कल बताया था मैंने, ईथीन बनेगी। ये हो गया पार्ट टू। कंडीशन नोट करिए, अभी पूरा सोल्यूशन करने का मौका दूंगा। कंडीशन देखिए, H two S O four की प्रेजेंस रहेगी, टेम्परेचर चार सौ तैंतालीस केल्विन, बहुत ज्यादा है, चार सौ तैंतालीस केल्विन, ठीक है ना।
Kelvin, sir ज्यादा है?
तो टेम्परेचर है चार सौ तैंतालीस केल्विन, मतलब कैसी रिएक्शन? टेम्परेचर देना पड़ता है, endo endothermic.
Exo endo endo sorry
कौन सी रिएक्शन?
endo.
हाँ, write the chemical equation for the reaction, है ना, stating the role of the concentrate H two S O four in this reaction.
Sir, sir H two S O four is working as cat catalyst.
Dehydrating agent. No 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 no, वो कैटलिस्ट नहीं है।
Sir other catalyst.
कल मैंने कैटलिस्ट किसी और रिएक्शन के लिए लिखाया है, देखिए हाँ, निकिल और प्लेटिनम थे catalyst, H two S O four catalyst नहीं है।
Sorry sir. Sir तो ये क्या है?
चलिए, डिहाइड्रेटिंग एजेंट क्या है ये?
Dehydrating agent.
आपके हाथ में H two S O four गिरता है तो त्वचा जल जाती है ना, तो क्या करता है, वहां का पानी सुखा देता है या पानी भर देता है?
Yes sir.
सुखा देता है, मतलब डिहाइड्रेटिंग एजेंट। चलिए, तो ये हो गई सारी क्वेश्चन। अब देखिए इसका आंसर, अपनी कॉपी में आप लोग आंसर मैच करिए। देखिए पहला part, structure formula of ethanol. Ethanol का structure formula C H three C H two O H, O H two को ऊपर पहुंचा दिया, उसको आप नीचे कर लो। Next, on adding the concentrate sulphuric acid to the ethanol on heating mixture four forty three kelvin या एक सौ सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड, जिसका मर्जी केल्विन को डिग्री में लिखना हो, फोर फोर्टी थ्री केल्विन एक सौ सत्तर मत है ना, उसको एक डिग्री सेंटीग्रेड में एक सौ सेवेंटी बोलते हैं। Is gives ethene, ethene देता है C two H five O H, गर्म करेंगे concentrate sulphuric acid, C H two C H two और हाइड्रोजन निकल जाएगा। कल पढ़ चुके हैं ये ना।
Yes sir.
आगे role of H two S O four, the role of concentrate H two S O four in the above reaction that is used as the dehydrating agent and causes dehydration of alcohol.
Dehydrating.
कोई प्रॉब्लम किसी को? Ethanol, ethanol, ethanol is also alcohol. Okay, तो इथेनॉल का ये डिहाइड्रेशन करता है। सारी बात मैं पढ़ा चुका हूं, केवल एक बात छोड़ करके कि H two S O four का फंक्शन क्या है। ओके, तो कॉपी में लिख लीजिए, H two S O four is act as dehydrating agent. Okay, कल आप आए थे, कल पढ़ाया था मैंने ये, याद है? Okay, हाँ, concentrated H two S O four ये डिहाइड्रेटिंग एजेंट का काम करता है, concentrated H two S O four.
Sir it's concentrated ना
H two
Sir ऑक्सीडेशन में और कंबशन में फर्क क्या है?
Yes, कहिए, ऑक्सीडेशन में और कंबशन में फर्क क्या है?
सर।
ओके, हाँ बोलो।
सर ये जो ऑक्सीडेशन और कंबशन इसने बोला सर, ऑक्सीडेशन तो केमिकली
हम्म अरे एक एक पर्टिकुलर केस है ऑक्सीडेशन का कंबशन।
भाई।
ऑक्सीडेशन एक बहुत बड़ी वैरायटी है, कंबशन उसका एक पर्टिकुलर केस है।
यस सर।
ऑक्सीडेशन एक बहुत बड़ी वैरायटी है, कंबशन उसका एक छोटा सा अंग है।
और सर ऑक्सीडेशन में हम सिर्फ स्मॉल पार्ट पढ़ते हैं, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन पढ़ते हैं हम।
नहीं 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 नहीं, ऑक्सीडेशन के अंदर आएगा combustion. Okay,
Addition of hydrogen, removal of hydrogen,
and removal of hydrogen and addition of oxygen. चलिए जी, नोट कर लिया ये।
सर रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन भी लिख सकते हैं ना?
unsaturated
देखिए इसका पहला पार्ट है, मैं एक एक करके सारे पार्ट डिस्कस कर देता हूं। वन मार्क्स के लिए पहला part, why certain compounds are called hydrocarbon. Okay, बात करेंगे बाद में भी, रुक जाओ। Write the general formula for the homologous series of alkane, alkene, alkyne, one marks. इसके लिए इनके जनरल फॉर्मूले तीनों के। And also draw the structure of the first member of each series, one marks. इनके तीनों के पहले मेंबर के लिए आपको स्ट्रक्चर लिखना है। चलो पूछ ही लेता हूं, एल्कीन फैमिली का पहला member methane, alkene family का पहला मेंबर इथीन, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, इथीन इथीन।
methane,
और एल्काइन फैमिली का पहला मेंबर इथाइन, क्योंकि एक कार्बन के लिए इथीन, एक कार्बन के लिए एल्कीन और एल्काइन एग्जिस्ट नहीं करते।
नहीं करता।
आगे बढ़ते हैं, write the name of the reaction that convert alkene into alkanes. बताइए उस रिएक्शन का नाम बताओ जो एल्केन को एल्कीन को एल्केन में बदलती है।
Hydrogenation.
Very good, that is called hydrogenation. जो अभी आप कंफ्यूज हो रहे थे सर कैटालिस्ट कहां लगेगा, okay, that reaction is called hydrogenation. And also write the chemical equation to show the necessary condition for the reaction to occur. इस रिएक्शन को होने के लिए नेसेसरी कंडीशन क्या होती है? आंसर कैटालिस्ट प्रेजेंट होना चाहिए। याद आया? तो ये Five marks का है, जल्दी से जल्दी अपनी कॉपी में बताइए इसका आंसर क्या होगा।
Yes sir.
सिस्टमैटिकली लिखिए इसका आंसर प्लीज। अब इसका आंसर देखिए, पहला part, certain compound contain only carbon and hydrogen, so these organic compound are called hydrocarbon. अगर आपने सही लिखा है वन मार्क्स दे दीजिए वहीं पर, अगर आपने सही लिखा है तो। ओके, यस, वन मार्क्स दे दीजिए।
सही लिखा है सर।
अगला है general formula of homologous series of alkane, C N H two N plus two दे दीजिए, लिखा है यदि तो वन मार्क्स दे दीजिए। और दूसरा एल्कीन का C N H two N और एल्काइन का C N H two N minus two, ये तीनों सही है तो वन मार्क्स, और कोई गलत है तो जीरो पॉइंट फाइव। अब इसके बाद बात करते हैं इनके स्ट्रक्चर की। पहला स्ट्रक्चर देखिए आप मीथेन का, मीथेन का स्ट्रक्चर एक कार्बन और चार हाइड्रोजन लिंक करिए।
सही है। सही है।
इथीन का स्ट्रक्चर देखिए, दो कार्बन और दो हाइड्रोजन लेफ्ट साइड और दो राइट साइड। और एल्कीन में इथाइन, इथाइन का स्ट्रक्चर देखिए सी ट्रिपल बॉन्ड सी और दोनों साइड पे हाइड्रोजन, सही है क्या?
Yes sir.
चलिए आगे देखिए, आगे देखिए, catalytic hydrogen is the reaction, catalytic hydrogenation. कोई कैटालिटिक नहीं भी लिखा हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आंसर is hydrogenation, but नाम आगे के लिए ठीक है, रेफरेंस के लिए कि this reaction is called catalytic hydrogenation because catalyst present होता है, है ना। It is used to convert alkenes to alkanes.
Alkanes.
या ऐसा भी लिख सकते थे, the reaction that is used to convert alkenes to alkanes is called hydrogenation. Okay, now इसका सिस्टम देखो, C H two double bond C H two alkene with hydrogen, presence of nickel, temperature note कर लीजिए three hundred degree centigrade.
Nickel का।
कर लिया sir.
Okay, three hundred degree centigrade और रिएक्शन की प्रेजेंस में सी टू एच सिक्स बन जाएगा। ओके,
सर प्लैटिनम का क्या है?
प्लेटिनम पीटी
नहीं सर, उसका temperature
Sir temperature.
नहीं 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 नहीं, टेम्परेचर तो रिएक्शन के लिए होता है, कैटालिस्ट के लिए नहीं होता है।
सब
कैटालिस्ट तो प्रेजेंस करेगा, रिएक्शन को फास्ट करेगा।
सर सबका डिफरेंट होता है।
नहीं नहीं, कुछ नहीं, ऐसा ऐसा नहीं है, ठीक है ना। तो रिएक्शन टेम्परेचर कितना है? three hundred degree centigrade. One minute only. Next, mention the essential condition. Okay sorry, यहां पर कंडीशन लिखनी थी तो nickel and three hundred degree centigrade. Okay, तो ये हो गया इस क्वेश्चन का आंसर पूरा, ठीक है ना। तो आज के लिए इतना ही, कंक्लूड करते हैं। नेक्स्ट आप कल करके आइए। ओके, ये क्वेश्चन देखिए, mention the essential material और chemical to prepare soap in the laboratory. मतलब लेबोरेटरी में सोप बनाने के लिए किसका किसका इस्तेमाल करेंगे? बहुत ही सिंपल है, ester का और
Ester,
Salt of
no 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 no
sodium hydroxide, sir
sir base sir base का sir base
yes base का।
का।
तो एक एस्टर का इस्तेमाल करोगे और एक बेस का, ठीक है। आगे देखिए, describe the brief the test of determining the nature acidic alkaline of the reaction mixture of the saponification reaction. Question समझो, क्वेश्चन का कहना है कि रिएक्शन होने के बाद आपका साबुन बन गया, चलो ठीक है बन गया। अब साबुन जो बना है वो एसिडिक है या बेसिक है, उसको पता लगाने के लिए क्या करोगे? सही बोल रहे हो, क्या करोगे? Litmus test, litmus paper test करोगे।
Litmus paper test, test
अगर लिटमस पेपर ब्लू से रेड हो जाएगा मतलब आपका सोल्यूशन मिक्सचर कैसा है? एसिडिक। और अगर रेड टू ब्लू हो जाएगा तो बेसिक। बस ये लिखना है। देखिए इसका आंसर फटाफट, यस केमिकल रिक्वायर्ड। अब देखिए केमिकल रिक्वायर्ड, हाँ जी, क्योंकि आप लेबोरेटरी में बना रहे हैं तो आपको चाहिए नंबर वन, आपको चाहिए क्या? एस्टर चाहिए। अब वो एस्टर वगैरह प्रिपेयर करने के लिए आपको क्या क्या चाहिए देखिए लेबोरेटरी में। नंबर वन वेजिटेबल ऑयल, ये आपको देगा लॉन्ग चेन कार्बन का एसिड, वेजिटेबल ऑयल। दूसरा common salt and twenty percent of sodium hydroxide.
Sir ये कहाँ मिलता है?
ये सब कुछ मिल जाएगा आपको लैब में। नेक्स्ट अगला देखिए, when a red litmus paper is dipped in the reaction mixture, ये तो अंडरस्टूड है, if it changes the color into blue, hence the reaction mixture of the saponification is basic. और अगर ये रेड चेंज करेगा तो वो क्या होगा? एसिडिक।
एसिडिक।
चलिए नोट करिए।
सर ये बिना।